अस्सलाम वालेकुम नाजरीन नुरानी खबरों में आपका खेर मगद्यम है नाजरीन कोरोना वायरस के मामले जिस प्रकार से बढ़ रहे हैं उसी के साथ साथ इसको लेकर राजनीती भी शुरू हो गई है निजामुदीन मरकज में जिस तरह से 2000 लोग जबा थे उसे लेकर दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरिवाल ने भी FIR की मांग करके अपने आपको पाक साफ करने की कोशिश की है और वो समझ रहे हैं कि FIR की मांग करके वो अपनी जिम्मेदारी से मुक्त हो गए और यही हाल दिल्ली पुलिस का है खास्तोर पर निजामुदीन थाना जिसकी दीवार बिलकुल इस मरकज की दीवार से मिली हुई है और थाने से भी मरकज की सभी गतिविधियों को देखा जा सकता है यह दिल्ली पुलिस 1000 जवानों को लेकर करफ्यू में शाहीन बाग को खाली करा सकती है तो क्या मरकज से 2000 लोगों को नहीं निकाल सकती थी जबकि मरकज के लोगों को कहना है कि हमने 25 तारीख को ही पुलिस को लेटर दे दिया था देखिए यह लेटर की कौपी है और मरकज में ठहरे लोगों को छोड़ने के लिए अपनी बसों की लिस्ट दे दी थी और पुलिस से सुरक्ष की मांग भी की गई थी क्योंकि सरकार हमें बस उपलब्ध नहीं कर रही थी और देश के प्रधानमंत्री ने घूशना कर दी थी कि देश में 21 दिन का लोकडाउन यानि करफ्यू ही समझू लगा दिया गया है और जो जहां है वहीं रहेगा तो ऐसी स्थिती में हम क्या करते बाहर पुलिस निकलने वालों पर लाठिया मार रही थी सुनिए जमात में आए लोगों का क्या कहना है जो निजाम अधिन मरकज के अंदर जो बाति चल दी है मेडिया बता रही है इसके बारे में आपनों क्या कहना है आज पर जो मेरिया में पाध हजरत निजाम 11 के बारे में है यह बात 물ीया ने बहुए सारे बाते को खलाप भारावा रूट किया है पहले तो यह जानना चाहिए एक निजाम-दीन है क्या चीज़ निजाम-दीन एक इंटरेशनल जगह है जहां सारे दुनिया से लोग आते हैं और यहां से दुनिया में जाते भी है यहां इसालियत का सबक सिखाए जाता है यहां जिन्दगी का मकसद बढ़ाय जाता है यही वज़ा है कि यहां पे लोग आते हैं और अपनी जिन्दगी में तब्रीली चेंज महसूस करते हैं इसको बहला जानते हैं यहां किसी धर्म जातपात की बात में की जाती है यहां पे इंसानियत का सबक सिखाए जाता है यहां पर 1500 लोगों का एक वक्त में रहना कोई बड़ी बात नहीं है क्योंकि इंटरनेशनल जगह है यहां के लोग आते रहते हैं यहां से लोग जो सब्सक्राइब जाते रहते हैं जब लाग डाउम हुआ तो उस मौटे पर भी इतना आदमी वहां पर मौझूद थे लाग द सब्सक्राइब लेटर लिखा कि हमारे पास इतने आदमी हैं इनकलने का इंतजाम किया अथार्टी ने को आपरेशन किया और कहा क्या ठीक हम उनके साथ मिटिंग भी किया लेकिन बाद में यह कहा कि हम जब यहां से निकालेंगे तो हम सब पर चेकिंग भी करेंगे सब्सक्राइब करना चाहिए किसी को इसके बारे में खौफ खाने की जवरत नहीं है डरने की ज़रत नहीं है जो हुआ है उढ़ात है। सब को मालूम है कि मेडिया जो है इशारे किसी के हिदायत के काम करती है अपनी जिम्मेदारी से कोई नहीं बच सकता क्योंकि दिल्ली पुलिस केंद्र के अधीन है हम आप सभी से गुजारिश करते हैं कि ये बहस का समय नहीं है बलकि एक साथ आकर इस खतरनाक बीमारी से लड़ने का समय है ना कि हर मामले को हिंदू वर्सिस मुस्लिम बनाने की कोशिश करने का नाजरीन हम अल्लह ताला से दुआ करते हैं कि अल्लह ताला इस बीमारी से पूरी दुनिया की हिफाज़त फरमाए आमीन नाजरीन अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक कर दें और अपने जानने मिलने वालों को शेर करना बिलकुल न भूले आप अपने सुजाओ वा शिकायते हमें कमेंट बॉक्स में जरूर दे दें अल्ला हाफिज